चालू वर्ष के दौरान काबुली चना, सफ़ेद चना के घरेलू उत्पादन में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है, क्योंकि ऊँचे बाजार भाव से उत्साहित किसानों ने इसके बिजाई क्षेत्र में इजाफा किया है। मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र जैसे प्रमुख उत्पादक राज्यों में काबुली चना का क्षेत्रफल बढ़ने की सूचना मिल रही है। व्यापार विश्लेषकों के अनुसार काबुली चना के बिजाई क्षेत्र में तो वृद्धि हुई है, मगर अगले कुछ सप्ताहों का मौसम इसकी फसल के लिए निर्णायक साबित होगा। इसके अलावा अगले महीने से आरंभ होने वाले रमजान से पूर्व भारत से काबुली चना का अच्छा निर्यात भी हो रहा है, जिससे कीमतों में मजबूती कायम है। एक अग्रणी व्यापार विश्लेषक के अनुसार चालू रबी सीजन के दौरान देश के सभी प्रमुख उत्पादक राज्यों में काबुली चना के बिजाई क्षेत्र में अच्छी बढ़ोतरी हुई है, जिसमें मध्य प्रदेश तथा महाराष्ट्र के साथ साथ गुजरात तथा आंध्र प्रदेश भी शामिल है। किसानों को पिछले साल ऊँचा मूल्य प्राप्त हुआ, जिससे काबुली चना की बिजाई के प्रति उसका उत्साह एवं आकर्षण बढ़ गया। काबुली चना का भाव उछलकर 150 रुपये प्रति किलो के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गया। इसके बावजूद इसकी घरेलू एवं निर्यात मांग काफी मजबूत रही, जिससे कीमतों में तेजी मजबूती का माहौल बना रहा। हालाँकि बिजाई क्षेत्र में वृद्धि हुई है और अब तक फसल की हालत भी अच्छी दिख रही है, लेकिन अगले कुछ सप्ताहों के दौरान मौसम की स्थिति पर नजर रखना आवश्यक है, क्योंकि इस पर ही इसका उत्पादन निर्भर करेगा। मध्यवर्ती भारत बड़े पैमाने पर काबुली चना के उत्पादन के लिए विख्यात है, लेकिन वहां मानसून की बारिश अनिश्चित एवं अनियमित हुई थी। दिसंबर में सामान्य से ज्यादा गर्मी रही, जबकि जनवरी में मौसम ठंडा हो गया। मौसम विभाग ने फरवरी में गर्मी बढ़ने की संभावना व्यक्त की है, इसलिए फसल पर मौसम के प्रभाव का आकलन करना दिलचस्प होगा। All India dal mills association के अनुसार पिछले साल 2023 में अधिकांश दिनों तक काबुली चना का बाजार भाव 100 रुपये प्रति किलो से ऊँचा रहा, जिससे किसानों को इसका बिजाई क्षेत्र बढ़ाने का प्रोत्साहन मिला। इसके फलस्वरूप चालू वर्ष के दौरान उत्पादन बेहतर होने के आसार हैं। इसी तरह India pulses and grains association IPGA के चेयरमैन ने कहा है कि पिछले साल की तुलना में इस वर्ष काबुली चना का अधिक उत्पादन होगा। हालाँकि देश में काबुली चना के उत्पादन का कोई आधिकारिक आंकड़ा उपलब्ध नहीं होता है, लेकिन व्यापारिक समुदाय इस वर्ष तीन दशमलव पाँच शून्य लाख टन के उत्पादन का अनुमान लगा रहा है। केंद्र सरकार मोटे तौर पर चना के उत्पादन का आंकड़ा देती है, जिसमें काबुली चना भी शामिल होता है। वाणिज्यिक सतर्कता एवं सांख्यिकी महानिदेशालय के अनुसार अप्रैल नवंबर 2023 के दौरान देश से अड़सठ हजार छह सौ चौवन टन काबुली चना का निर्यात हुआ, जिससे आठ सौ सोलह दशमलव सात दो करोड़ रुपए की आमदनी हुई। वित्त वर्ष 2022 से 23 के दौरान देश से 1200 करोड़ रुपए मूल्य के 1.21 लाख टन काबुली चना का निर्यात हुआ था।